News 18 इंडिया से ये जंग अब एक और खात्मे की तरफ बढ़ती जा रही है इस्रेल हावी होता जा रहा है हमास पर और इसी वज़े से हमास की जो लडाके हैं उनकी जो टॉप लीडर्शिप है वो डगमगाने लगी है वहाँ पर सबसे ज़ादा हल चल देखने को मिल रही है याया सिन्वार इस शक्स का नाम आपने बहुत बार इस जंग के दौरान सुना होगा जब जंग शुरू हुई थी 7 अक्टूबर 2023 को उस दौरान भी आपने कई बार कई दफा इसका नाम सुना होगा जिसका जिक्र बार बार खबरों के जरिये भी किया गया क्योंकि यही मास्टर माइन था इस पूरी जंग का इसरेल पर हमले कब करने हैं कैसे करने हैं कितना एक्यूपमेंट्स उसको चाहिए कितनी तोपे चाहिए और कैसे अचानक से किया जाए ताकि इसरेल दुबारा हमास पर हमला ना कर सके ये जो पूरा master plan खिचा था ये इसी शक्स की ओर से खिचा गया था जिसका नाम था Yaya Sinwar Yaya Sinwar ही इस पूरे game का mastermind था और इसी वज़ा से इस्रेल की नजरें, इस्रेल की जितनी भी intelligence agencies थी वो के पीचे पड़ी हुई थी, अब हालात यहां तक आ गए हैं कि जहां जहां इस्रेल को खबर मिलती है कि Yaya Sinwar चिपा हुआ है कहाई ये जा रहा है कि इस वक्त तो आम लोगों के बीच में चिपा हुआ है, रफा के पास और जहां जहां भी वो जाता है इस्रेल वहीं पर हमला करता है और अब खात्मी की ओर धीरे-धीरे हमास बढ़ता जा रहा है क्योंकि हमास के तमाम नड़ाके इस पूरी जंग में मारे गए थे क्योंकि शुरवात हमास की ओर से की गई थी, लेकिन इस्रेल की राष्ट्रपदी बेनिमिन नितिन्याहू ने उसी वक्त कह दिया था कि खत्म इस जंग को अब इस्रेल ही करेगा इसलिए इस्रेल अब पीछे हटने को तयार नहीं है इस्रेल के जो डिफेंस मिनिस्टर है जिनका नाम है योव ग्यालिट उन्होंने ये कहा है कि याया सिन्वार बहुत तेज हमले इस्रेल ने शुरू कर दिये हैं इतने तेज हमले किये जा रहे हैं कि अमरिका और कई सारे येरोपीय देश हैं उन्होंने तक अब इस्रेल को कहा है कि आप रुख जाओ कि वहाँ पर इतने जादा लोगों को नुकसान पहुचा है जो आम लोग हैं उनको सबसे जादा परिशानी हो रही है भाग रहे हैं वहाँ से और उनी का सारा लेकर याया सिन्वार वहाँ पर छिपा हुआ है ऐसा इंटेलिजन्स कहता है इस्रेल का तो याया सिन्वार को खोजने के तमाम तरीके यहाँ पर ढूड़े जा रहे हैं और जो टॉप लीडर्शिप है वो याया सिन्वार पर भरोसा नहीं कर पा रही है हमास में इसका एक कारण वो यह मानते हैं कि उसी की वज़ह से उसके तमाम जो लड़ाके हमास की वो खत्म हो गए हैं वो मारे जा चुके हैं जहाँ जहाँ वो जाता है वही वही पर इस्रेल हमले करता है उसका इंटेलिजिंस भी उन तक पहुंच जाता है इसी वज़ह से अब टॉप लीडर्शिप याया सिन्वा जो इस पूरे गेम का मास्टर प्लान था मास्टर माइं नितन याहू जो है उनसे अमारिका और यरोब के देश रफा बॉर्डर पर हमले बंद करने के लिए कई बार जिक्र कर चुके हैं क्योंकि वहाँ पर जितने भी सिविलियन कैम्स हैं वहाँ जो लोग हैं मौजूद जो आम लोग हैं वो परेशान हैं लेकिन इस पर इसरेल ने सफाई दी कि उनी सिविलियन कैम्स में वो जो कैम्स शर्नार्थी कैम्स वहाँ पर लगाए गए हैं हमास के बहुत सारे लडाके वहाँ पर छिपे हुएं इसी वज़़से उसकी ओर से बार बार हमले किये जा रहे हैं लेकिन इतना तो साफ है कि हमास की जो टॉप लीडर्शिप है याया सिन्वार उस पर अब इस वक्त कोई भरोसा नहीं करना चाहता और हमास इसी वज़़से अब धीरे-धीरे कमजोर होता जा रहा है क्योंकि हमास ही मानता है कि उसी की वज़से या या सिन्वार की वज़से ही हमास के लडाके खत्व हो रहे हैं आपका क्या कहना है इसरेल हमास जंग को लेकर आप भी अपनी टिपणी हमें दे सकते हैं कमेंट सेक्शन के जरी और अगला कौन सा टॉपिक ऐसा है जिस पर आप चाहेंगी कि हम बात कर सकें आपके साथ आप वो भी कमेंट सेक्शन के जरी हमें बता सकते हैं कर दो वो भी कमेंट सेक्शन के जरी हमें